दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में। दोस्तों अगर आप काफ़ी टाइम से Blogging कर रहे हो, आपके पास adsense अकाउंट भी है और आप डेली कंटेंट वगैरह भी डालते हो लेकिन अर्निंग नहीं हो रही है, तो आज का स्पेशल वीडियो आपके लिए है। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आपको जो मेरा एक्सपीरियंस है काफ़ी ईयर का, इसके हिसाब से बताऊंगा कि अगर आज के टाइम के अंदर आपके पास एक ब्लॉग और adsense अकाउंट है तो किस तरह से आप आज के टाइम के अंदर एटलीस्ट $100 earn कर सकते हो मंथली। तो ये सब के बारे में जानने के लिए आज का वीडियो देखते रहिए। तो मैंने तो दोस्तों आपको स्टार्टिंग में बताया कि अगर आपके पास काफ़ी टाइम से ब्लॉग है, आपके पास adsense अकाउंट है लेकिन आपको अर्निंग नहीं हो रही है, तो आज का स्पेशल वीडियो आपके लिए है। अब देखिए दोस्तों आज के टाइम के अंदर ये कॉमन प्रॉब्लम हो चुका है क्योंकि कंपटीशन इतना बढ़ गया है और काफ़ी सारे thousand of new blogger market के अंदर आ गए हैं। काफ़ी टाइम से Blogging वगैरह कर रहे हैं, कंटेंट डेली वगैरह अपलोड करते हैं, लेकिन इतना कुछ खास पता नहीं होता है, या तो इसको ये नहीं पता होता कि आज के टाइम के अंदर किस तरह से वर्क किया जाता है जिसकी मदद से एटलीस्ट हम कुछ अर्निंग कर सकें Blogging की मदद से। अब देखिए ये जो प्रॉब्लम है इसका शिकार मैं खुद हुआ हूँ क्योंकि मैंने मेरा जो Blogging स्टार्ट किया था 2016 में, काफ़ी ईयर पहले, तो ये सभी प्रकार के प्रॉब्लम मैंने इस टाइम में फेस किए थे क्योंकि मुझे इतना कुछ खास ये मार्केट के बारे में पता नहीं था कि किस तरह से वर्क किया जाता है, किस तरह से स्टार्टिंग के टाइम में वर्क करते हैं, ये सब के बारे में। तो देखिए दोस्तों मैं क्या करता था कि मैं काफ़ी टाइम मतलब कि एक दिन के ट्वेंटी ट्वेंटी आवर्स, बीस बीस घंटे एक ही ब्लॉग पर और एक ही निश पर मैं वर्क करता रहता था। और मैं ये सोचता था कि कभी ना कभी तो मेरे ब्लॉग में ट्रैफिक आएगा, कुछ ना तो कुछ होगा। तो ये जो मेरा सोचना था वो बेकार गया। अब देखिए इस टाइम के अंदर ये कुछ पॉसिबल नहीं हुआ। इसके बाद मैंने क्या किया कि मार्केट के अंदर देखा कि एक्चुअली लोग क्या कर रहे हैं और किस तरह से Blogging के अंदर वर्क कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों मैंने एक डेढ़ साल तक मेहनत की, हार्डवर्क किया। इसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि Blogging के अंदर इस प्रकार से वर्क किया जाता है, तब जाकर जो भी आपका ड्रीम ब्लॉग है जिसके ऊपर आप जो वर्क करते हो इसके ऊपर आप सक्सेस हो पाएंगे। आपको एक ही बात का ध्यान रखना कि जिस प्रकार का ब्लॉग आपने स्टार्ट किया एक ही ब्लॉग पर आपको वर्क नहीं करना है, साइड में आपको कुछ एक्स्ट्रा वर्क भी करना पड़ेगा जिसकी मदद से आपको एटलीस्ट $100 adsense की मदद से मिल सके। तो यही दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, यही टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। जो प्रॉब्लम मैंने फेस किया है ये सब के बारे में आपको बताऊंगा और इसकी मदद से आज के टाइम में तो दोस्तों आपको ये सीखने को मिलेगा कि किस तरह से आज के टाइम में Blogging के अंदर वर्क किया जाता है। अब देखिए ये जो वीडियो है इसके अंदर एक ही कंडीशन है कि अगर कोई ब्लॉग बिल्कुल फ्रेशर है जो रिसेंटली इसने डोमेन नेम वगैरह रजिस्टर किया है और इसके पास adsense अकाउंट नहीं है, इसको ये वीडियो इतना कुछ लागू नहीं होगा। अगर आपके पास adsense अकाउंट है, आप एक ब्लॉग के अंदर वर्क करो लेकिन आपको ट्रैफिक नहीं आ रही है, आपका ब्लॉग वगैरह रैंक नहीं हो रहा है और आपको अर्निंग नहीं हो रही है, तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अब देखिए आपको वर्क कैसे करना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल के साथ सिखाता हूँ कि आपने एक ब्लॉग स्टार्ट किया A B C D dot com और इसके ऊपर स्पेशली वर्क करता हूँ, जिसके अंदर आप wordpress के बारे में वगैरह टिप्स देते हो, या तो आपको किसी एक प्रकार का नीच है जिसके अंदर आप डेली पोस्टिंग वगैरह करते हो लेकिन ट्रैफिक नहीं आ रहा है, तो आपको करना क्या है, आपको सिंपल जो एक Job Website साइड में स्टार्ट कर देना है, जो कि मैंने ये रास्ता अपनाया था और ये सक्सेसफुली जो हुआ था। और आज के टाइम के अंदर भी ये जो रास्ता परफेक्टली वर्क करता है, मैं आपको जो बताऊंगा एग्जांपल वगैरह देकर। अब मान लीजिए आपके पास ब्लॉग है जिसके ऊपर तो आपको डेली वर्क करना है, लेकिन साइड में आपको जो कोई और जॉब का ब्लॉग स्टार्ट करना है, क्योंकि आज के टाइम के अंदर गूगल के अंदर सबसे ज़्यादा लोग जो न्यू जॉब के बारे में सर्च करते हैं, रिजल्ट के बारे में सर्च करते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारा जो एजुकेशनल कंटेंट होता है, जनरल नॉलेज का कंटेंट होता है, पीडीएफ फाइल, करंट अफेयर्स, इसके बारे में सबसे ज़्यादा आज के टाइम के अंदर लोग सर्च करते हैं। हमारे गुजरात के अंदर जो स्पेशल एक व्हाट्सएप का ट्रिक है वो इसको हम यूज़ करते हैं। मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि हम कैसे वर्क करते हैं और किस तरह से हम एक न्यू जॉब की वेबसाइट से जिसके अंदर adsense अकाउंट एनेबल है वहाँ से हम आराम से $100 से ज़्यादा अर्निंग करते हैं एक ब्लॉग से। जब मैंने मेरा Blogging करियर स्टार्ट किया था तो मैं एक वेबसाइट पे वर्क कर रहा था वीबूम डॉट कॉम। यहाँ पर डिस्प्ले के ऊपर दोस्तों आपको देखा था कि ये बहुत ही बड़ा वेबसाइट आज के टाइम के अंदर हो गया है, लेकिन इस टाइम के अंदर ये वेबसाइट कुछ नहीं था, जिसके अंदर मैं ट्यूटोरियल वगैरह लिखता था, कंटेंट डालता था, तो काफ़ी टाइम लगता था लेकिन अर्निंग नहीं होते थे। तो मैंने काफ़ी टाइम ये वर्क किया, ये वेबसाइट को बिल्ड करने में काफ़ी टाइम देता था लेकिन अर्निंग नहीं होते थे। इसके बाद मैंने क्या किया, सब कुछ देखा, मैंने मेरे जो कुछ फ्रेंड थे बहुत ही अच्छे फ्रेंड, वो लोगों ने मुझे सजेस्ट किया कि इस प्रकार का जो वेबसाइट है वहाँ से अर्निंग करना थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा टाइम लगेगा, तो तुम एक काम करो, एक दो डोमेन नेम रजिस्टर करके वहाँ पर जॉब के रिलेटेड कुछ कंटेंट पोस्ट करो, इसके बाद इसको शेयर करो, तो वहाँ से कुछ ना कुछ अर्निंग हो जाएगी। तो मैंने जो साथ में एक ब्लॉग स्टार्ट किया था नौकरी रडार डॉट कॉम, यहाँ पर दोस्तों आपको देखा था डिस्प्ले के ऊपर, ये भी मेरा एक सक्सेसफुल ब्लॉग है जहाँ से आसानी से आज के टाइम के अंदर मैं बहुत ही अच्छी अर्निंग करता हूँ। ये पुराना ब्लॉग है जो मैंने रिसेंटली मेरे मेन वेबसाइट के साथ में स्टार्ट किया था, ओनली ऑन अर्निंग करने से, अर्निंग करने के पर्पज़ से। यहाँ पर आपको डिस्प्ले के ऊपर दिखा देगा।
इसमें कंडीशन दोस्तों एक ही है कि आपके पास adsense होना चाहिए। कहीं पर से आप जो ऑफर के ड्यूनिक डोमेन नेम रजिस्टर कीजिए, इसके ऊपर थोड़ा सा वर्क कीजिए, आपको कुछ टाइम के बाद ही adsense का अप्रूवल मिल जाता है, क्योंकि आपके पास एक मेन adsense अकाउंट तो होता ही है। इसके बाद इसके ऊपर आप एड वगैरह लगाकर इसके अंदर कंटेंट ऐड करके आप इसको शेयर वगैरह करोगे तो वहाँ से आपको आसानी से अच्छी अर्निंग हो जाएगी। तो ये तो पुराना था। अब दोस्तों मैं आपको आज के टाइम के अंदर बता दूँ कि मैं जो एक्चुअली करता क्या हूँ। तो डिस्प्ले के ऊपर दोस्तों आपको एक और ब्लॉग देखा जाएगा, रिसेंटली मैंने स्टार्ट किया था करियर बी डॉट कॉम। इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है कि आपका मेन जो ब्लॉग है इसके साथ में आपको कुछ और ब्लॉग बना लेना है। अब डोमेन नेम वगैरह रजिस्टर करके डॉट कॉम डोमेन ही होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है, आपके पास एक डोमेन नेम होना चाहिए जिसके अंदर दोस्तों आपको डेली बेसिस पर जॉब के रिलेटेड कंटेंट पोस्ट करना है। अब आपको करना क्या है, अब देखिए मैं गुजरात के अंदर रहता तो गुजरात के अंदर अभी क्या चल रहा है मैं आपको बताता हूँ। वहाँ का तो इतना मुझे कुछ खास पता नहीं, ऑल इंडिया का। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देखिए नौकरी रडार डॉट कॉम के ऊपर मैंने रिसेंटली एक पोस्ट डाला था जिसके अंदर एक जो एग्ज़ाम है हमारा वो पोस्टपोन हुआ था। तो ये पोस्ट का हम क्या करते हैं कि एक व्हाट्सएप के अंदर एक गुजराती में लिखकर एक पोस्ट बनाते हैं। यहाँ पर आपको डिस्प्ले के ऊपर एक इमेज दिखा देगा, वहाँ पर हम जो इस प्रकार कुछ लिखते हैं, इसके बाद वहाँ पर एक लिंक देते हैं। तो इस तरह से व्हाट्सएप के अंदर शेयर करते हैं, इसके बाद फेसबुक के अंदर शेयर करते हैं। इसके अलावा भी काफ़ी सारे वेज हैं जिसकी मदद से हम इसको शेयर करते हैं। तो जैसे एक ग्रुप के अंदर हम डालते हैं तो वहाँ से काफ़ी सारे लोगों तक पहुँच जाता है। ये जो एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ था ये लिंक मैंने शेयर किया था, तो अराउंड थर्टी थाउजेंड लोगों ने व्हाट्सएप की मदद से ये पोस्ट को विजिट किया था। तो आप यहाँ पर कैलकुलेट कीजिए, तो यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा कि कितना ट्रैफिक मैंने एक दिन के अंदर जनरेट किया है ओनली ऑन व्हाट्सएप की मदद से। इसके बाद हम फेसबुक का यूज़ करते हैं। फेसबुक के अंदर इतनी ज़्यादा कुछ हम शेयरिंग वगैरह नहीं करते हैं, नॉर्मल शेयरिंग करते हैं क्योंकि वहाँ पर यूआरएल वगैरह ब्लॉक हो जाता है, तो नॉर्मल शेयरिंग करते हैं वहाँ पर। तो ये सब कुछ मिलाकर वन हंड्रेड डॉलर से ज़्यादा आसानी से अर्निंग हो जाती है। इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, आपको कंटेंट ज़्यादा नहीं लिखना है, इसके बाद आपको एसईओ वगैरह नहीं करना है, ओनली ऑन आपको शेयरिंग के ऊपर फोकस करना है। तो ये मेरा आपके लिए गोल्डन टिप्स है। ये तो जस्ट मैंने आपको जो एग्जाम्पल वगैरह देखा था कि मैं इस प्रकार से वर्क करता हूँ। आज के टाइम के अंदर आपका एक जो लाइफ है, अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो तो स्ट्रगल के टाइम में जो सर्वाइवल करने के लिए ये जो जॉब का website आपको काफ़ी हेल्पफुल रह सकता है, ये मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, क्योंकि मैंने खुद ये प्रॉब्लम फेस किया है और आपको आप भी कभी कर रहे होंगे तो आपको ये रास्ता आजमाना बनता है। अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको अगर आपका एक ब्लॉग है जिसके अंदर adsense एनेबल है तो कहीं पर से भी आप एक दो डोमेन नेम रजिस्टर कर लीजिए।
इसके बाद इसके अंदर आपको जॉब के बारे में, रिजल्ट के बारे में, करंट अफेयर्स, पीडीएफ वगैरह आपको डालना है। अब देखिए ये यूनिक कंटेंट नहीं होता है तो आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा कोई ब्लॉग लीजिए, वहाँ से आप कंटेंट लीजिए। इसके बाद इसके अंदर आपको कुछ मॉडिफिकेशन कीजिए, आपका ब्लॉग का नाम वगैरह ऐड कीजिए, एक दो पैराग्राफ ऐड कीजिए, ऊपर नीचे आपके खुद के इमेजेस बनाए, सिंपल इसको डाल दीजिए और इसको आप सिंपल शेयर कर दीजिए। अगर आपके ब्लॉग के अंदर adsense एनेबल होगा और आप व्हाट्सएप के वगैरह इसको शेयर करेंगे फेसबुक में, तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि आराम से आप 100 डॉलर से 250 डॉलर तक आराम से आप अर्निंग कर पाएंगे adsense के मदद से। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है और ये मैं आज के टाइम के अंदर करता हूँ। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। I hope कि आपको पसंद आया होगा। मुझे पता है कि काफ़ी सारे लोगों को ये वीडियो पसंद नहीं आया होगा क्योंकि इसको शॉर्टकट चाहिए अर्निंग करने के लिए, लेकिन आज के टाइम के अंदर शॉर्टकट अवेलेबल नहीं। अगर शॉर्टकट की मदद से आप अर्निंग भी करते हो तो ज़्यादा टाइम लॉन्ग टर्म के लिए आप अर्निंग नहीं कर पाएंगे, ये भी आपको पता होगा। तो जितने भी जो स्मार्ट लोग हैं समझते हैं वो ये वीडियो देखकर ये वीडियो को ज़रूर लाइक कर कर जाएंगे, क्योंकि इसको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा और यही वो लोग हैं वो आगे जाकर कुछ ना कुछ नया ज़रूर करेंगे। तो बस दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। Thank you for watching this video.